हेलो दोस्तो एवले डिंगवा में आपका फिर से स्वागत हैं दोस्तो हम सभी लोगों को डिवर्स बहुत पसंद आती है स्पेश्ट्यूस के आसपास की जगा वहाँ इसलिए यादगार के लिए हम सेलफीज भी लेते हैं हमें वो सराउंडिंग इसलिए भी पसंद होती है क्योंकि डिवर्स साइट पानी का शोर और साथी साथ चलते पानी की आवाज होती है जो हमें नेचर से जोड़े रखती है एक अलग सी सैटिस्टिस्टेक्शन देती है इस लॉकडाउन के समय में आईए हम आपको ले चलते हैं एक सुन्दर सी नदी के पास जहां हम पानी का शोर पानी की मूवमेंट सुन सकते हैं ये है वो सुन्दर सी शान सी दिखने वाली जगा जहां आप आसपास गूम रहे हैं तब ही आपकी नजर इस बोर्ड पर जाती है साफधान ये रिवर आसपास के गूमने वाले लोगों को अपने अंदर समा लेती है अब आप कहेंगे ऐसा नहीं हो सकता इस बात पर यकिन दिलाने के लिए आपको हमारे साथ जुटे रहना होगा क्योंकि ऐसी जगा है ऐसी नदी है जो इनसानों को निगल जाती है तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इंग्लैंड में बहने वाली वाफ्ट नदी को बेहती खतरनाक माना जाता है ऐसा कहा जाता है कि जो भी इस नदी में गया वो आस तक बाहर नहीं लोट सका और ना कभी उसकी लाश मिली बहत खुबसूरत दिखने वाली ये नदी बॉल्टॉन एबे में है ये 6 फिट चौड़ी है लेकिन उसकी गहराई बहुत जादा है पत्रीले रास्ते की वज़े से इसके पानी का फ्लो बहुत तेज है ऐसे में कोई भी इस नदी में जाता वो पानी के साथ बह जाता है पर सबसे बड़ा सवाल कि जिसने भी इसको पार करने की कोशिश में पानी में छलांग लगाई वो कभी लोटकर क्यों नहीं आ पाया क्या कारण है जो ये इतनी खतरनाक है दोस्तों आईए जानते हैं पहले की कौन वो बदनसीब लोग हैं जिनोंने बॉल्टन स्ट्रीट में अपने आखरी पल गुजारे 1998 में इस जगा में एक कपल था जो काफी खुशी से इस रिवर के पास घूम रहा था काफी लोग थे आसपास जिनोंने इस हाथसे को देखा पर वार्णिंग के चलते कपल को बचा नहीं पाए कपल के पैरों तले अचानक से पानी बढ़ गया और देखते ही देखते ऐसा लगा जैसे पानी ने कपल को खीच लिया अगला हाथसा 2010 में हुआ जब एक जवान लड़का फोटोस किचवा रहा था और अचानक से उसका पैर फिसल गया उसके बाद वो पानी में डूब कर गायब हो गया और फिर उस लड़के का कभी कुछ पता नहीं चल पाया दोस्तों ये हाथसा आज से नहीं हुआ ना ही 1998 से सबसे पहले माना जाता है कि ये हाथसा आसपास के इलाके में रहने वाले मा बेटे के साथ हुआ जिनकी बॉल्टोन के आसपास की जगा थी बेटे का नाम विल्यम था 1154 में उस लड़के ने शिकार के कारण ये नदी क्रॉस करने की कोशिश की और फिर उसके बाद वो फिसल कर नदी में गिर गया और वो कभी नहीं मिला उसकी मा इस हाथसे से बहुत दुखी हो गई थी और उसने आसपास की जमिंग सादो को दे दी और कहा कि उसके बेटे की आत्मा की शान्ती के लिए पूजा की जाए बाद में इस नदी को बॉल्टॉन स्ट्रीट नाम दे दिया किया कई थियोरीज हैं जो बॉल्टॉन स्ट्रीट को और भी दहशत बरा बनाती हैं जो आसपास की मानने वाले लोग हैं वो ये कहते हैं कि ये नदी जितनी उपर से शान्त है उतनी ही नीचे से खतरनाक उनका मानना है कि इसके नीचे कई खाली केव्स हैं यानि गुफाएं हैं जो पानी से भरी हैं जिसमें जानवर रहते हैं इंचान को केव की और जानवर खीशते हैं और फिर उसे खा जाते हैं वही कुछ मानते हैं कि केव के अंदर नेगिटिव पावर्ज हैं जो इस नदी के आसपास आने वाले लोगों को अपनी और अकरशित करती हैं ऐसा इसलिए क्योंकि गाओं की एक लड़की ने या एक सुन्दर घोड़ा देखा जो पानी में से निकला था और वो नदी के उस पार चला गया था उस लड़की ने अपने घरवालों को इसके बार में बताया और उस घोड़े को ढूडने के लिए नदी पार करने की कोशिश की और वो लड़की भी इस नदी का शिकार हो गई कुछ लोगों का मानना है कि ये आत्मा और किसी की नहीं बलकि विल्लियम की ही है उसकी माँ वो वक्त रहते ही पता चल गया था कि विल्लियम की आत्मा को शान्ती नहीं मिली जानता है बॉल्टॉन स्ट्रीट के बारे में। जो लोग भी नए है इस चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें ताकि कि आप लोगों को सबसे पहले मिल सके हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन है जानता है रारे में। झाल